ram mandir के सवाल पर भड़के कमलनाथ। ram mandir के प्राण प्रतिष्ठा कार्यक्रम में नहीं जाएंगे। ram mandir का पट्टा तो बीजेपी के पास नहीं है ना। ram mandir के सवाल पर भड़कने के क्या है मायने?
भाजपा की सरकार थी तो उनकी ज़िम्मेदारी थी बनाना। ram mandir का पट्टा तो भाजपा के पास नहीं है ना।
नमस्कार, Bharat Express MP में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं आपके साथ सृष्टि शुक्ला। ram mandir के सवाल पर कांग्रेस नेता और मध्य प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री कमलनाथ भड़क गए। उन्होंने यहां तक कह दिया कि ram mandir का पट्टा तो बीजेपी के पास नहीं है ना।
भाजपा की सरकार थी तो उनकी ज़िम्मेदारी थी बनाना। ram mandir का पट्टा तो भाजपा के पास नहीं है ना।
कमलनाथ ने ये तो साफ कर दिया है कि 22 जनवरी को वो प्राण प्रतिष्ठा कार्यक्रम में नहीं जा रहे हैं, लेकिन ram mandir के सवाल पर इस तरीके से उनका भड़कना अब तमाम सवाल खड़े कर रहा है। कांग्रेस नेता ने ऐसा बयान क्यों दिया, वो भी उस वक्त जब पूरा देश राममय बना हुआ है। दरअसल विधानसभा में विधायक की शपथ लेने के बाद कमलनाथ तीन दिन के दौरे पर अपने विधानसभा क्षेत्र छिंदवाड़ा पहुंचे। जीत के बाद कार्यकर्ता से मुलाकात और लोकसभा चुनाव की तैयारियों को लेकर चर्चा होनी है। इसी दौरान कमलनाथ मीडिया के ram mandir पर पूछे गए सवाल पर भड़क गए। अब हम आपको बताते हैं कि मीडिया के ram mandir के सवाल पर कमलनाथ ने क्या कहा।
देखिए, सवाल क्या है, ram mandir सबका है, तो सवाल खड़े करने का और कोई इसमें कहे कि श्रेय लेना चाहे, ram mandir सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट के बाद इसकी शुरुआत हुई, भाजपा की सरकार थी तो उनकी ज़िम्मेदारी थी बनाना। ram mandir का पट्टा तो भाजपा के पास नहीं है ना, ये पूरे देश का है, सबका अधिकार है ram mandir पर।
आप जाएंगे?
सर आप 22 तारीख को Ayodhya जाएंगे?
आप जाएंगे सर? भाई इसको नहीं, मैं जाऊंगा, कभी ना कभी तो जाऊंगे।
ram mandir के सवाल पर कमलनाथ क्यों भड़क गए? वो नेता जिन्होंने चुनाव से पहले अपने आप को हनुमान भक्त दिखाने की पूरी कोशिश की, अपने क्षेत्र छिंदवाड़ा में बाबा बागेश्वर और पंडित प्रदीप मिश्रा का कार्यक्रम आयोजित करवाया, लेकिन चुनाव हारने के बाद वो अचानक क्यों भड़क गए? दरअसल ram mandir को लेकर कांग्रेस नेताओं को लगता है कि ये मुद्दा बीजेपी ने अपने पाले में कर लिया है और वो कहीं ना कहीं उसका फायदा लोकसभा चुनाव में लेगी, जबकि ram mandir सबका है। यही वजह है कि ram mandir के सवाल पर कांग्रेस के नेता खुलकर बोल नहीं पाते और बोल भी दे तो अंदाज भड़कने जैसा ही लगता है। कमलनाथ के इस बयान पर आपकी क्या कुछ राय है, कमेंट्स करके हमें जरूर बताइए।